उधर बियस्पी अध्यक्ष मायवती ने नसीमुदीन सिद्धिकी और उनके बेटे अवजल सिद्धिकी को पार्टी से बाहर कर दिया है नसीमुदीन सिद्धिकी की गिंती बियस्पी के कदावन नेताओं और पार्टी अध्यक्ष मायवती के करीबियों में हुआ करती है चेहरे के तौर पर पहचाने जाने वाले नसिमुदीन सिदिकी को बीएसपी से बाहर कर दिया गया है नसिमुदीन सिदिकी के साथ उनके बेटे अफजल सिदिकी की भी बीएसपी से छुटी कर दी गई है नसीमुदीन और उनके बेटे को BSP के खिलाफ काम करने और पार्टी के नाम पर लोगों से पैसे लेने के आरोप में पार्टी से निकाला गया है पार्टी ने शी नसीम उदीन सिद्गी वा उनके फुत्र अफजल सिद्गी को पार्टी से निशकासन करने का निड़वे लेते हुए उन्हें पार्टी के सभी पदों से हटाते हुए पार्टी से निशकासित कर दिया है कि इनकी फश्चमी उत्व प्रदेश में भी काफी बेनामी संपतियां हैं और दोसरों के नाम पर कई स्लॉटर हाउस भी चल रहे हैं और जिन पर इनों ने चुनाव के नजदीक कुछ आर्थिक तौर पर मजबूत लोगों से ये कहकर उनसे पैसा लेकर लगा दिया कि उत्तर प्रदेश में बीएस्पी की सरकार बनने वाली उधर बीएस्पी से निकाले जाने के बाद नसिमदीन सिदिकी ने मायवती के खिलाब बड़े खुलासे के संकेत दिये नसिमदीन ने आरोफ लगाया कि पैसों की डिमांड फूरा नहीं करने के कारण उन्हें पार्टी से निकाला गया नसिमदीन को निकाले जाने के बाद दिवही कहानी सामने आ रही है जो बहुजन समाच पार्टी के इससे पहले निकाले गए या छोडने वाले तमाम नेताओं ने बया की है खास तो पर पैसे को लेकर के जो बाची जो आरोप मायवती पर लगाया जाते थे कुछ वैसी ही बाते नसीम अदिन सिद्धिकी के निश्कासन के पीछे भी नजर आ रही है